कपालभाति से भी अधिक ये प्राणायाम आपके शरीर में ऊर्जा भर देता है। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। स्वामी श्री शिवानंद जी महाराज को मेरा प्रणाम। चिदानंद जी महाराज को मेरा प्रणाम। अध्यात्मानंद जी महाराज मेरे गुरु को मेरा प्रणाम। सबका स्वागत है योग के इस सफ़र में। इसके पहले अध्याय में मैंने क्रिया की आपके साथ बात की थी। अगर आपको याद हो तो उसका नाम मैंने आपको बताया था, कपाल भाती। आज एक प्राणायाम की बात कर रहा हूँ, जो एक क्रिया से संलग्न है, जिसे हम भ्रस्तिका बोलते हैं। भ्रस्तिका माने धमन, जैसे धमन फटाफट सांस लेकर छोड़ती है, उस तरीके से हमें ये प्राणायाम करना है। कपालभाति से भी अधिक ये प्राणायाम आपके शरीर में ऊर्जा भर देता है। ये प्राणायाम करने से हमारे शरीर की बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हैं। ये बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ में से छत्तीस हज़ार नाड़ी आपके लेफ़्ट साइड, छत्तीस हज़ार नाड़ी आपके राइट साइड है। सर, नाड़ी माने नर्व्स नहीं। योग की भाषा में नाड़ी जिसे बोलते हैं वो दिखती नहीं है, लेकिन ये जो बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ हैं वो हमारे चक्र और शक्ति के आवाहन और परिवहन का एक मार्ग है। अगर ये आवाहन और परिवहन का मार्ग शुद्ध होगा, विचलित नहीं होगा, तो शक्ति हमारे शरीर में आसानी से बह पाएगी, ऊर्जा आसानी से बह पाएगी। मुझे यहाँ से बड़ौदा जाना है तो मैं सामान्य हाईवे लूं तो हाईवे पे जाते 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 आबड़ कुबड़ रास्ते पे मुझे विघ्न आएँगे, लेकिन अगर एक्सप्रेस हाईवे लूं तो डेढ़ घंटे में पहुँच जाऊँगा। भस्त्रिका करने से नाड़ी है आपका, उसका क्लींजिंग होता है।
और क्लींजिंग होने से आपकी ऊर्जा शरीर में पर्याप्त मात्रा में हर जगह पर पहुँचती है। और अगर ये हर जगह पर पहुंचेगी तो आपके लंग में कंजक्शन नहीं होगा, साइनसिस में कंजंक्शन नहीं होगा, नेसल पैसेज में कंजंक्शन नहीं होगा। और अगर ये सब नहीं होगा तो एक जागृति आएगी। मैंने मेरे अगले एपिसोड में स्टोरी में बताया है कि there is a difference between awareness and alertness. Alertness नहीं, अवेयरनेस आएगी। ये करेंगे कैसे? ये प्राणायाम में जल्दी से सांस को लेना है और जल्दी से सांस को बाहर की ओर। कैसे करें, मैं आपको दिखा रहा हूं। फिर गहरी सांस लेनी है, अगेन चिन लॉक करना है, सांस को भीतर रोकना है, जालंधर बंद, मूल बंद, और धीरे से सांस को छोड़ते छोड़ते बंद को छोड़ना। जिन लोगों को एलर्जिक अस्थमा का प्रॉब्लम है, एलर्जिक अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ये सब लोगों को नियमित रूप से ये प्राणायाम करना चाहिए। जिन लोगों ने अभी अभी हार्ट की सर्जरी करवाई है उन्हें थोड़ी देर वेट करनी चाहिए। जिन लोगों ने मोतियाबिंद, हाई मायोपिया का ऑपरेशन करवाया हो उनको थोड़ी देर वेट करनी चाहिए। जिन लोगों ने बाईपास करवाई है अभी अभी उनको वेट करना चाहिए, लेकिन ये चीज से बाईपास होना नहीं चाहिए। नियमित रूप से अगर ये हम करेंगे तो शरीर में एक उष्मा और ऊर्जा और एक चेतना आएगी। तो आइए आज से प्रण करें कि नियमित रूप से ये करना जरूरी है। हाँ, लेकिन जब ये करें तब शरीर स्थिर रहना चाहिए, पूरा शरीर हिलना नहीं चाहिए, सिर्फ पेट या आपके साथ साथ में लंग्स या आपके चेस्ट के स्नायु है वो हिलेंगे, लेकिन करना जरूरी है। शुरू शुरू में शायद हो सके कि सिस्टम आपको साथ ना दे, लेकिन फिर नियमित रूप से करोगे तो फायदा होगा। तीन राउंड करेंगे, thirty two, I am sorry sixteen, thirty two and sixty four. नियमित रूप से आप करेंगे। मुझे आप में श्रद्धा है, मुझसे आप जुड़े रहिए। नई नई बातों हम करेंगे, नए नए आयाम पे हम बातें करेंगे, लेकिन नियमित रूप से ये कीजिए। दो मिनट का काम है, पूरा पैकेज मिला है तो पंद्रह मिनट का काम है प्राणायाम, लेकिन वो पूरे दिन में आपको उष्मा और ऊर्जा प्रदान करेंगे।
तो मुझे विश्वास है, मुझे श्रद्धा है कि मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स सब मेरे साथ रहेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। नए एपिसोड में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए आपके सेवक को। सबका मंगल हो, सबका शुभ हो।